वेलकम जुकामसुत्रा तो पिछले वीडियो के अंदर जो आपको चार आलिंगन बताये थे वो थे अचारे वाब्रे के अब जो आपको चार आलिंगन में बताने जा रहा हूँ जो कि शास्तर में लिखाया है वो श्रणा नाप जी ने बताया है तो पहला जो है वो है अरूप गुहन इसमें होता है कि इस्त्री और पुरुष को एक दूसरे की तरफ मुह करके लेट जाना चाहिए और अपनी एक जांग से सहभागी के दूसरे जांग को बहुत जोर से या दौनो जांगों से उसकी दौनो जांगों को जोर से दबाने को अरूप गुहन आलिंगन कहते है दूसरा है जगनोप गुहन इसमें लेटी वियोस्ता में जब इस्तरी काम और तेजना को तेज करने के लिए पुरुष की जांग को अपनी जांग से दबाती हुई उसके ऊपर लेट जाती है और फिर उसके मुझ को चूमती है और शेरीर पर दांतों से काटती है नाखुन गढ़ाती है तो इसे जगनोप गुहन आलिंगन कहते है तीसरा है स्तना लिंगन इसमें इस्तरी अपने अपर पाट को पुरुष की छाती से लगा कर उसका सारा वजन पुरुष की छाती पर डाल देती है और उसके बाद जोड से दबाती है तो उसे स्तना लिंगन आलिंगन कहते हैं और चौता है ललाटी का इसमें सहबागी के मुह के सामने अपना मौ और उसकी आखों के सामने अपनी आखें करकर उसके मस्तक से अपने मस्तक को दवाने को ललाटी का आलिंगन कहते हैं आज के लिए इतना ही नमस्ते